आजुको चर्चामा योन ओर्जा तो एसको चेतन महत्तो मानव जातिको लागे एस बारे चर्चा गर्चु पहिला तो चेतन रुपमा बोधमा ज्यानमा उसियारीमा मानव जाति देखी इस शुरत सम्मको जिन्ट विकास छो इसमा हानले योन लाई जोड़े का छो ब्रह्म चर्या भने सब्दमा इसको बैयानिक महत्तो की हो इसको अर्थक की हो इसलिए की गर्चा माले धेरे चर्चा गरी सकी कुछु मानव जातिको लागे योन सारीर्यक रूपमा संतान उत्पति को लागे मात्र रर इस भंदा बढ़ी जी अधिक छो त्यो सबै चेटन रूपमा उपयो गन पर छो इसरी को लागे हो मानव छे मतामा त्यों होस त्यों होसियारी त्यों सुरी अवस्था त्यों बोध त्यों ज्यान को लागे नहीं योन उर्जा हो योन उर्जा हमेले शरीर बाट बाहर बहायां मोफटने जेतना को लागी त्यों अर्जा मिल देए नहीं त्यों बोध मा त्यों होस मा त्यों संबेजन शिलता मा हमें रहा न सकते नहीं हमें कमजोर हूं छोँं दर तला गिर्षों तल गिर्षों को अर्था यू होई ना कि हमी मानव नहीं रहा दैनौं हमी चेतन स्थिती मानव ये रहा दैनौ हमी दानव ये रहां छों या मानव चेतना भंदा तल लो चेतन इस्थर तर्फ जान छो चेतन इस्थर को अर्थ यही हो कि उर्जा को अधिक ता उर्जा को इस पस्टता, उर्जा को उपयोग, तो चेतन रूपले हामेले तो योन उर्जालाई उपयोग गरें भने, हामें होस पूर्पक्रहांचों, भोध पूर्पक्रहांचों, एसे लाई, सान्ती भनियेको, आनन्द भनियेको, इसुरत भनियेको, बोध भनियेको, सब्द मां जेशुके हो जसले जुन सब्द ले भने पने ते चेतन उचाई को ते जागरूपता पाउनों को लागी योन उर्जा को अनिवारे संचार आउसेक्षक चेतन निस्थर्म एदी यूब भाय ना भने आमी उर्जा माने कमजर हुँँचों उर्जा ने भाय ना भने ते मिल देन ते उर्जा भाय बसे आमीड थोरे मात्र होशियारी थोरे मात्र हैस्मा बुद्धी माने थोरे बिविक संतुलन गरे भने बस इस पस्ट मिल चे इस पस्ट ताने ते शुरिय उच्चता हो ते होस त जागरूपता यही नहीं हो जसला है में इस्षोर बन्छाँ अब योन उर्जा रा इस्षोर को सम्मंद इस्तों छा ब्रमचर्या को अर्थ फेरे योन उर्जा सारेरेक रूपमा नहीं बन्दगार नूँ खैना आमें चेतन रूपमा जती समय होस्यार रहनू पारने हो जती समय आनन्देत्र सांध ज्ञान माई पूर ब्रेक्तित्तों तो इस्षोर तो सहीत रहनू पारने हो इसको लागी योन उर्जा संकलन र संचार गरने परें। यो आवसिक छाई ना भने हामी फेरी सारीरिक गुरुप मा पने योन मा आउना सक्छू। सारीरिक छोटो तो आनन्द को लागी योन बहाउना सक्छू। रा जसलाई तो बूध मिल छा जसले तो आनन्द पाउंचा उसले संतानुत्पतिको लागी मात्र योन सारीरिक हो भने देखने छा जसलाई तो मिल देना तो आनन्द मिल देना तो मुप्तिको आनन्द मिल देना तो सांतिको आनन्द तो सत्तिको आनन्द तो इस सुरी उसको लागी ते शरीर को शान्स शुखा को जलत ने प्यारों बनच और उप इवन मा लिप्तँ हुं ज उचेतन रहां देना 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 उ ब्रमचर्य अपनाउं देमा योन लाई बहेर नब भाउं देमा फिर उसको योन उर्जा चेतन लुपले संचार भयो भन्ने होई ने फिर यहां बवदिक कारे गनुपने चो त्यो साधना लाग चो मतनाओ फिर भीभेख लगाउना बने चो त्यो विभेख लगाउना दाने और उर्जा थेसमस्घचंअ हुन उलाई पिर संखला भयो थे संखला बन्तार प्रबदिक के घ्रश कर्चंच ऑनी न हुना चैनल हो ऊसलेजीरगी इस्तीना कार्यरव करने हो तुछ कारे रहन रागैश तक पर बदी उसको नायै सर्गेग सुभावी उसको पन अनुशारगों उसको अनुऊकुल नामा उसको पनतला हो उसको Сव Delete छीक जिबन मिला तेहां बन्छ इस भन्दा पर एट यो उर्जा छाई ना यो उर्जा लाई सही रूपमा उपयूग भायको छाई ना चेतन रूपमा भने वो पसुई स्थर्माने रहन पने छा मानब भन्दा तल्लो चेतने स्थर्मा बेहोशी मा यांत्रिक्ता मा आजगो ल यह दिले